गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने जो कल पढ़ा था right in the Indian constitution chapter two चला हुआ है plus one class political science का। Political science का जो चैप्टर है राइट इन द कॉन्स्टिट्यूशंस इसमें बताया गया है कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो कैसे प्राप्त होंगे। हमने कल इसका जो टॉपिक पढ़ा था बिल ऑफ़ राइट्स पढ़ा था और बिल ऑफ़ राइट्स के बाद हमने पढ़ा था कि कैसे ये राइट्स प्राप्त हुए और कितने प्रकार के राइट्स हैं। उसके बाद जो हमारा आज पार्ट थ्री शुरू हो रहा है, उस टॉपिक का नाम है राइट टू इक्वलिटी। आपको बताया था कि जो फंडामेंटल राइट हैं आपको स्टार्टिंग में सेवन प्राप्त थे, जिसमें से प्रॉपर्टी टू राइट को समाप्त कर दिया गया था 1973 में। प्रॉपर्टी टू राइट को समाप्त कर दिया गया था और उसके बाद जो हमें छः फंडामेंटल राइट्स मिले हैं उनके बारे में एक्सप्लेन करेंगे कि जो ये फंडामेंटल राइट्स हैं, जो ये फंडामेंटल राइट्स हैं, ये विच आर्टिकल 14 से लेकर 32 तक आपको प्राप्त है। जितने भी आप कंपटीशन एग्जाम देंगे बेटा, सभी में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, राइट टू इक्वलिटी। इक्वलिटी का अर्थ क्या है? समानता, समता भी कहते हैं कई जगह इसको। क्या कहते हैं? समता का अधिकार, समानता का अधिकार। समानता का अधिकार। Consider the following two situation. निम्न में दो स्थितियों पर विचार करेंगे। There are imaginary situation यह एक काल्पनिक स्थिति है। But similar things do happen and can happen. क्या आपको उनमें मौलिक अधिकारों का उल्लंघन दिखाई देता है? Do you think they involve a violation fundamental rights? क्या उनमें मौलिक अधिकारों का उल्लंघन भी दिखाई देगा? उसने क्या कहा कि हम दो स्थितियों पर चर्चा करेंगे। ये काल्पनिक स्थितियाँ भी हैं और ऐसी बात होती रहेगी जो आगे भी हो सकती है। पहला है Swadesh Kumar is visiting his village. Swadesh Kumar अपने गांव गया। He is accompanied by one of his friend. उसके साथ उसका एक दोस्त भी था। They decided to have a cup of tea at the village road side hotel. उन्होंने गांव के एक होटल में चाय पीने की उनकी एक इच्छा हुई। The shopkeeper knew Swadesh Kumar but asked the name of his friend to know in his caste. दुकानदार स्वदेश कुमार को जानता था पर उसके मित्र की जाति जानने के लिए उसका नाम पूछा। स्वदेश कुमार को तो वो जानता था परंतु उसकी जाति पूछने के लिए उसने उसके मित्र। After this the shopkeeper served tea to Swadesh Kumar in a nice mug while his friend was given a tea in earthen cup because he was Dalit. उसके बाद क्या हुआ, दुकानदार ने स्वदेश को तो एक सुंदर से कप में चाय दे दी, लेकिन उसके दोस्त को एक कुल्हड़ में चाय दी। क्यों? वाई? क्यों? क्योंकि वो दलित परिवार से था। Why? Because he was Dalit, क्योंकि वो दलित था। An order is served to four a newspaper a television channel that they would no longer read the news on screen. Television के एक चैनल पर समाचार पढ़ने वाले कुल दस सदस्यों में से केवल चार का यह आदेश आया कि आगे वे समाचार ना पढ़ें। They are all women. वे सभी महिलाएं थी। The reason given is that they are above the age of 45. इस कारण यह बताया गया कि वे सभी 45 वर्ष की उम्र को पार कर चुकी हैं। लेकिन two male newspaper readers above the same age are not barred from presenting the news. लेकिन उसी अवस्था को पार कर चुके दो पुरुषों पर यह प्रतिबंध लगाया नहीं गया। समझ गई क्या बताना चाहता है कि हमें समानता का अधिकार क्यों नहीं हो, क्यों नहीं हो था, होना चाहिए। इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंट कि देखो उस महिला की एज भी 45 दोनों और पुरुष की भी। पुरुष को तो न्यूज़पेपर पढ़ने की परमिशन दी गई, उसको नहीं दी गई। ये भी बहुत बड़ा चर्चा का विषय था। इसीलिए क्या कहा गया भी ऐसा क्यों हुआ, पढ़ते हैं इसके बाद क्या है। Constitution constitution of India part third fundamental rights, सभी स्क्रीन पर देख रहे हैं और आपके स्क्रीन पर भी ये होगा। सबसे पहले कहता है राइट टू इक्वलिटी, जिसको अब ये बताएगा और उसके बाद हम इसको एक एक करके पूरे एक्सप्लेन से इसको रीड करेंगे। राइट टू इक्वलिटी में क्या है, इक्वलिटी बिफोर लॉ, कि कानून के समक्ष समानता होनी चाहिए। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, और कानून के समान संरक्षण भी होना चाहिए। Prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, section, place of birth, कि जो धर्म है हमारे मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म के स्थान पर कोई भी किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। Equal access to shop, hotel, wells, tanks, bathing ghats, road etcetera, दुकान, होटलें, कुआं, तालाब और स्नान घाटों, सड़कों आदि में भी प्रवेश की समानता होनी चाहिए। Equality of opportunity in public employment, रोजगार के अवसर की समानता होनी चाहिए। एबोलिशन टू अनटचेबिलिटी, छुआछूत का भी अंत होना चाहिए। एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, जो उपाधियां हैं वो भी उनका अंत होना चाहिए। राइट टू इक्वलिटी के बाद आता है जो राइट टू इक्वलिटी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं वो विच आर्टिकल 14 टू 18 है। जो राइट टू फ्रीडम है वो है 19 टू 22। पढ़ते हैं प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स की व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। सबसे पहले कहता है freedom of speech and expression, assembly, assemble peacefully, भाषण और अभिव्यक्ति का भी शांतिपूर्वक ढंग से जमा होना और सभा कर करने का भी अधिकार होना चाहिए। Move freely throughout the territory of India, Bharat में कहीं भी आने जाने का भी, या रिसाइड से settle in any part of India, या भारत के किसी भी हिस्से में बसने और रहने का भी अधिकार होना चाहिए। Practice and profession to और to carry on any occupation, trade और बिजनेस, कि कोई भी पेशा चुने व्यापार करने का।
Protection in respect of the conviction और द ऑफेंस, अपराधों के लिए भी दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण होना चाहिए। Right to life and personal liberty, जीवन की रक्षा और स्वतंत्रता का अधिकार होना चाहिए। राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार होना चाहिए। Protection against arrest the detention in a certain cases, अभियुक्तों और सजा पाए लोगों के भी अधिकार होने चाहिए। तीसरा अधिकार की बात करते हैं, राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन। एक्सप्लोटेशन का अर्थ होता है शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण कैसे होगा? शोषण ऐसे होता है, जैसे एग्जाम्पल मैंने आपको क्लास में भी बताया है कि कोई चौदह साल से कम बच्चा अगर किसी शॉप पर कार्य कर रहा है, किसी फैक्ट्री में लगा हुआ है, तो वो क्या है, शोषण हो रहा है। देखते क्या बताती है बुक आपकी, provision of a traffic in human beings and forced labour. वही बताया कि मानव के दुर्व्यापार और बंधुआ मजदूरी पर रोक होने चाहिए। Provision of employment of children in a hazardous job, जोखिम वाले कामों में बच्चों से मजदूरी कराने पर भी रोक लगानी चाहिए। आगे कहता है right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, freedom of conscience and free profession, practice and a propagation of the religion, आस्था और प्रार्थना की आज़ादी, freedom to manage religious affairs, धार्मिक मामलों का प्रबंधन, freedom to pay tax, promotion of the particular religion, किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए कर अदायगी की स्वतंत्रता, freedom to attend religious instruction of worship in a certain educational institution, कुछ शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या उपासना में उपस्थित होने की भी स्वतंत्रता होनी चाहिए। उसके बाद कहते हैं culture and educational rights. Culture and education rights में क्या है? संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, शैक्षिक अधिकार भी कह देते हैं इसको। Protection to language, culture of a minorities, अल्पसंख्यकों की भाषा और संस्कृति के संरक्षण का भी अधिकार होना चाहिए। Right of minorities to establish educational institutions, अल्पसंख्यकों को शैक्षिक संस्थाएँ और स्थापित करने का भी अधिकार होना चाहिए। लास्ट है right to constitution, constitution reminds, इसका क्या अर्थ है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। Right to move the courts to issue direction order writs for enforcement rights, मौलिक अधिकारों को लागू करवाने के लिए न्यायालय में जाने का भी अधिकार होना चाहिए।
अब हम जो ये टाइप से पढ़ लिए हैं, इसके बाद जो चला जा हुआ है हमारा क्या है बता सकते हैं क्या टॉपिक चला हुआ है? एनी स्टूडेंट्स खड़े हो बेटा, आप ध्यान रखें, ये जो हमारा टॉपिक चला हुआ है राइट टू इक्वलिटी है। क्या है राइट टू इक्वलिटी? इसमें एक बीच में पेज दे दिया गया था जिसमें बता दिया गया था बुक्स में कि जो फंडामेंटल राइट्स उनके क्या क्या नाम हैं जो आपको प्राप्त हैं। देखते हैं, these are example of clear discrimination. ये भेदभाव के स्पष्ट उदाहरण हैं कि एक में जाति व दूसरे में लिंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है। In one instance the discrimination is based caste and the another is based, कि एक में जाति के आधार पर भेदभाव होता है और दूसरे में लिंग के आधार पर भेदभाव होता है। Do you think that such a discrimination is justified? आपकी राय में क्या ऐसा भेदभाव उचित है? Right to equality try to do away with such and other discrimination. समानता का जो अधिकार है ऐसे और अन्य प्रकार के भेदभाव को समाप्त करने का प्रयास करता है। It provides for equal access to public place like shop, hotel, places and entertainment, wells, bathing ghats, place of worship. सार्वजनिक स्थल जैसे दुकान, होटल, मनोरंजन, कुआँ, स्नान, पूजा स्थलों में समानता के आधार पर ही प्रवेश देता है। There cannot be any discrimination in the access of the grounds only religion, race, caste, sex और बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ। केवल धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान किसी के आधार पर प्रवेश में कोई भी भेदभाव नहीं हो सकता। It is, it also prohibits and discrimination in public employment of any on any of the above method maintained a basis. यह उपयुक्त आधारों पर लोक सेवाओं में कोई भेदभाव वर्जित करता है। This right is very important because our society did not practice equal access in the past. यह अधिकार बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि पहले हमारे समाज में समानता के आधार पर प्रवेश नहीं दिया जाता था। आगे है the practice of untouchability is one of the crudest manifestations of the inequality. छुआछूत की प्रथा असमानता का सबसे भद्दा रूप है क्योंकि this has been abolished the under the right of equality, क्योंकि समता का अधिकार के द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया। The same right also provides that the state shall confer no a title on a person except those who excel themselves in military or a academic field. कि उसी अधिकार के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई कि केवल उन लोगों को ही छोड़कर जिन्हें सेना या शिक्षा के क्षेत्र में गौरवपूर्ण उपलब्धि प्राप्त की है।
राज्य किसी व्यक्ति की उपाधि प्रदान नहीं करेगा। Thus, right to equality strive make India a true democracy by ensuring a sense of equality, dignity and status among all its citizens. कि भारत में इस समता, इस प्रकार समानता का अधिकार भारत को एक सच्चे लोकतंत्र के रूप में स्थापित करने का प्रयास करता है, जिसमें सभी नागरिकों को समान प्रतिष्ठा व गरिमा प्राप्त हो सके। Have you read the preamble to our constitutions? क्या आपने अपने संविधान की प्रस्तावना को पढ़ा है? How does it describe equality? यह समानता और कैसे परिभाषित करती है? You feel you will find that the preamble mention two things about equality. आप पाएँगे कि प्रस्तावना में समानता के बारे में दो बातों का उल्लेख किया गया है, जिसमें बताया गया है, देखते हैं क्या लिखा है। आर्टिकल फोर सिक्सटीन का वॉल्यूम फोर है ये। Nothing in this article shall prevent in the state from making any provision for the reservation of the appointment post in favor of any backward class of citizens such which in the opinion of the state is not adequate represented in the service under the state. क्या कहते हैं कि nothing in the article shall prevent, कि इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को पिछड़े हुए नागरिकों के वर्ग के पक्ष में या जिनका प्रतिनिधित्व राज्य की राय में राज्य के अधीन सेवा में पर्याप्त नहीं है, नियुक्ति या पदों के आरक्षण का प्रावधान करने से नहीं रुकेगी। देखते हैं प्यारा रहता है इसका। स्टेटस एंड इक्वालिटी अपॉर्चुनिटी, प्रतिष्ठा की समानता और अवसर की समानता। Equality of opportunity means that all second society enjoy equal opportunity. कि प्रतिष्ठा अवसर की समानता का अर्थ है कि समाज के सभी वर्गों को समान अवसर मिले। But in a society where there is a various kind of social inequalities मिले, लेकिन जब भी समाज में अनेक सामाजिक विषमताएँ व्याप्त होती हैं, वही समान अवसरों का क्या मतलब हो सकता है? What does equal opportunity mean? किसका क्या अर्थ होगा, संविधान स्पष्ट करता है। This constitution clarify that the government can implement special scheme and measures for the improving the condition of certain section of societies, children, women and are socially educationally backward classes. कि सरकार बच्चों, महिला और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की बेहतरी के लिए विशेष योजनाएँ व निर्णय लागू करता है, जिसमें you may have heard about reservation in jobs, जैसे कि आपने सुना होगा कि नौकरियों के लिए स्कूलों में प्रवेश के लिए आरक्षण बनाने का भी सुना होगा।
You would have wondered why there are reservation if we follow the principle of equality. आपको आश्चर्य भी हुआ होगा कि समानता के सिद्धांत का पालन करने के बावजूद भी यहाँ आरक्षण क्यों है। बिल्कुल है। इनफैक्ट आर्टिकल 16 का वॉल्यूम 4 कहता है constitution expect clarify that a policy like reservation will not be seen a violation of a right to equality. कि संविधान के अनुच्छेद 16 के वॉल्यूम 4 साफ साफ कहता है कि आरक्षण जैसी नीति को समानता और अधिकार के उल्लंघन के रूप में नहीं देखा जा सकता। If you see the spirit of the constitution, this is the required for the fulfillment of the right to equal opportunity. कि यदि आप संविधान की भावना देखें तो आप पाएंगे कि जो अवसर की समानता के अधिकार को पूरा करने के लिए बहुत ज़रूरी है। कल हम पढ़ेंगे इसका next point, you are the जज। और thank you, have a good day बेटा।